Hello student, welcome to PVR study. तो बच्चों आपकी शाम के सात बज चुके हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शाम के सात बजे हम पढ़ते हैं कक्षा 9 की एनसीईआरटी गणित। तो आज भी हम उसी क्रम में लेकर के आए हैं, आप लोग जल्दी से आ जाएं, उसके बाद फिर चलते हैं हम लोग फटाफट आगे बढ़ते हैं। आप एक बात का ध्यान दीजिए, वो क्या है, वो ये है कि ये क्लास हर रोज शाम को सात बजे शुरू हो जाती है। आप लोग बिल्कुल ना भूलें शाम को सात बजे से आने के लिए। एक्सरसाइज 7.1 है class9 की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स। आप सभी आगे हैं लाइव, तो भाई ये शाम को सात बजे होती बच्चा, तो यहाँ पे एएम नहीं है पीएम करोगे। क्वेश्चन नंबर थ्री तक कल हम लोगों ने पढ़ लिया था, आज क्वेश्चन नंबर फोर होगा। ओहो, वॉइस कम थी। और हाँ, आप देखो आवाज़ ठीक है ना। एक बार फिर से आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। आशीष कुमार पाल जी जुड़ चुके हैं, दुर्गेश सैनी जुड़ चुके हैं, मोनिका जैन जुड़ चुकी हैं, अंजलि प्रजापति और मनीष, मुकेश, प्रियंका और रोहित जी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। किरण मौर्य जी भी जुड़ गई हैं और दुर्गेश, ब्रिजकांत मिश्रा सभी जुड़ गए हैं। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं class9 की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स यानी कि गणित एक्सरसाइज 7.1 शाम सात बजे से लाइव। देखो क्या करना है यार, क्वेश्चन नंबर चार हम शुरू करेंगे। तीन नंबर आपने कल पढ़ लिया था। चौथा देखो क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से क्वेश्चन आप लोग पढ़िए। आपके पास किताब दी गई है कि नहीं पहले ये बताओ। वैसे तो सभी बच्चों के पास किताबें होंगी ना एनसीईआरटी वाली, और नहीं है तो बताओ कि नहीं है। चार नंबर कराए ना, चलो तो चार नंबर का ये फिगर बना है बच्चा। हाँ हाँ देखो ये क्या कहता है, क्वेश्चन पहले पढ़ो, आप सभी पढ़ेंगे क्वेश्चन ध्यान से। कह रहा है कि यल और यम दो समांतर रेखाएं हैं। यल और यम, ये रेखा यल और ये रेखा यम, ये दोनों क्या हैं, पैरेलल लाइन है। ध्यान दीजिए, रेखा यल और रेखा यम दो समांतर रेखाएं हैं। आगे क्या कहता है, कह रहा कि पी और क्यू एक युग्म इसको प्रतिच्छेदित करता है, यानी यल और यम का जो समांतर रेखाएं हैं दोनों, उनको पी और क्यू का एक युग्म मतलब एक जोड़ा इनको क्या कर रहा है, प्रतिच्छेदित कर रहा है। ठीक है, क्या कर रहा भैया, प्रतिच्छेदित कर रहा है। आशीष कुमार पाल संडे को नहीं होता बाबू, ठीक है, संडे को नहीं होता है, सैटरडे को पढ़ाया था, सैटरडे को पढ़ाया था, संडे को नहीं पढ़ाया जाता। ठीक है, तो समझ गए, दी है यल और यम दो समांतर रेखाएं दी गई हैं, जिनको पी और क्यू का एक रेखा युग्म इनको क्या कर रहा है, बिसेक्ट करता है, यानी प्रतिच्छेदित करता है। और सॉरी बिसेक्ट नहीं, प्रतिच्छेदित कर रहा है। बिसेक्ट मतलब होता है समद्विभाजित, ठीक है, इंटरसेक्ट बोलेंगे ना इसको। आगे देखो क्या कह रहा है, आगे कह रहा कि दिखाइए, मतलब दर्शाइए, यानी सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज A B C C D A दोनों सर्वांगसम हैं। त्रिभुज ए बी सी और सी डी ए दोनों सर्वांगसम हैं। तो भैया इसमें से एक लाइन आई है, ये ऐसे बन रहा है, ठीक है। और बच्चा यहाँ पर डी लिखा है, तो देखो अब पूरी कहानी क्या होती है, ध्यान से समझो। ये जो सी लिखा है ना, ये यहाँ नहीं है भाई साहब, ये सी यहाँ है और ये बी यहाँ है, यहाँ। अब समझने की कोशिश करिए, यहाँ पे ट्रायंगल बन रहा है ना, ट्रायंगल बन रहा है ना, ठीक है। अब देखो कोशिश करो समझने की, चूँकि ये बहुत आसान नहीं है, हाँ बहुत मुश्किल भी नहीं है, अगर आप ट्राई करोगे तो सिंपल सा है, आ जाएगा। एक बार सवाल को हम लोग फिर से पढ़ते हैं। कक्षा 9 की एनसीईआरटी गणित है, ये प्रश्नावली है 7.1, 7.1 का क्वेश्चन नंबर 4 है, ठीक है। अब सुनो, <coughs> कह रहा कि दो समांतर रेखाएं दी गई हैं, एक रेखा का नाम यल है, दूसरी रेखा का नाम क्या है, यन है। एक का यल है, दूसरे का यम है, और इन दोनों रेखाओं को एक रेखा का युग्म पी और क्यू, ये दोनों क्या कर रहा है, इनको प्रतिच्छेदित कर रहा है। तो कह रहा है सिद्ध कीजिए त्रिभुज ए बी सी, यानी ए बी और सी, ये जो त्रिभुज बन रहा है ये, ठीक है, ये A B C C D A के क्या है, सर्वांगसम है, कंग्रुएंस है। समझ में आया ना, आया ना समझ में? भैया मिस्टर मनोज जी, पहले शुरू से पढ़ोगे कि डायरेक्ट आसमान चले जाओगे? अरे पहले शुरू से पढ़ो यार। हाँ चलो, तो क्या करोगे आप, लिखो त्रिभुज ए बी सी और सी डी ए में, ए बी सी और सी डी ए में, आ, यहाँ साइड से हम लोग हल करेंगे। क्वेश्चन आपके बुक में है, क्वेश्चन देखो, लिखो त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज सी डी ए में, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे in triangle A B C and C D A, ठीक है। इसमें देखो क्या दिया है, आपको दिख रहा है बच्चा <clears throat> वो क्या दिया है, डी ए सी और बी सी ए बराबर है। कौन, डी सी ए, हाँ किसके बराबर है, डी ए सी के। देखो डी ए सी यानी ये कोण जो है बच्चा दिख रहा है ना, ये कोण ए किसके बराबर है, ये बी सी ए के। बी सी ए का मतलब जान रहे हो तुम लोग? अरे यार ये बी सी ए, ये बोलो होगा कि नहीं? जो लोग अल्टरनेट एंगल पढ़े हैं, एकांतर कोण पढ़े हैं, उनको पता होगा। पढ़े हो ना एकांतर कोण कि नहीं पढ़े हो? Alternate interior angle. अब यहाँ क्या लिखोगे बच्चा? यहाँ पे लिखो angle D A C equal, D A C equal क्या लिखोगे? दूसरा वाला कोण B C A, B C A. कारण क्या है? कोष्टक में लिखो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, हिंदी में लिखोगे अंतः आंतरिक कोण। क्या लिखोगे? अंतः आंतरिक कोण। इंग्लिश मीडियम वाले लिख लेंगे alternate interior angle, alternate interior angle, ठीक है, इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखवा रहा हूं। अंतः आंतरिक एकांतर कोण, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है। इसलिए ये बराबर है, चूंकि ये जो कोण बन रहा है <clears throat> जिसे मैंने आपको कहा था डी ए सी, क्या डी ए सी और बी सी ए, ये दोनों एकांतर कोण है, अंतः एकांतर कोण है, इसलिए क्या है? बराबर है, ये रीजन हो गया, ठीक है, बाई अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। जी बिल्कुल, बहुत अच्छे Neeraj Kumar, very good. English medium वाले छात्र ऐसे लिख लेंगे, क्योंकि इंग्लिश मीडियम वाले सब बच्चे समझदार होते हैं, ज़्यादा लिखवाना नहीं पड़ता है। हिंदी मीडियम वाले भी समझदार होते हैं, ऐसा नहीं गधा होते हैं, लेकिन उनको थोड़ा लिखवाना ज़्यादा पड़ता है। चलो आगे, चूंकि हमें क्या करना भाई साहब, त्रिभुज A B C, A B C और सी डी ए को सर्वांगसम सिद्ध करना है, कैंग्रुएंस करना है, तो इसके लिए हमें कम से कम या तो हम दो कोण एक भुजा को बराबर दिखा दें, या दो भुजा एक कोण बराबर दिखा दें, या तीनों भुजाओं को बराबर दिखा दें। भाई जो बच्चे इसका इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखे वो जरूर देख लें कि त्रिभुज किन किन दशाओं में सर्वांगसम होता है, तो हम उन दशाओं को यहाँ पे बनाएंगे ला करके, तभी तो सर्वांगसम सिद्ध कर पाएंगे ना यार, तभी तो कर पाएंगे ना। अब चलो आगे, आगे देखो यहाँ पे, आगे कौन सा है भाई, और जो दो कोण बच रहे थे, जो दो और कोण बच रहे थे वो क्या है, ध्यान से देखो पहले, ठीक है, जो नहीं मिलेंगे बता देना। चलो देखो B A C, B A C यानी ये कोण, ये कोण जो ए वाला है बच्चा, और एक दूसरा कोण कौन सा, डी सी ए, आप कह सकते हो इसको क्या कह सकते हो, डी सी ए, मतलब ये वाला कोण भी आपस में बराबर होगा। देखो बराबर क्यों होगा, क्योंकि ये भी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। लिखो angle B A C B A C equal angle D C A, लिखो डी सी ए। रीजन लिखो बाई अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है, by alternate interior angle. Hindi में लिख लो अंतः आंतरिक कोण, जो ऊपर था वही वही रीजन है, अंतः आंतरिक एकांतर कोण। ये देखो हम पहुंच रहे हैं काफी करीब। करीब क्यों पहुंच रहे हैं? क्योंकि हमें सर्वांगसम सिद्ध करना है। हमने दो कोण आपस में बराबर कर दिए, सिर्फ एक भुजा और बराबर कर दें, त्रिभुज सर्वांगसम सिद्ध हो गया। हो गया ना सिद्ध? हो गया ना भैया मिस्टर नीरज कुमार, मोनिका जैन, किरण मौर्य, प्रियंका, मनोज कुमार, आ रहा समझ में? सभी बच्चों को आ रहा है ना? ध्यानपूर्वक देखिए, नहीं आएगा रिपीट करिए, मैं फिर से समझा दूंगा, बिल्कुल टेंशन मत लेना। रेगुलर देखिए क्लास को, कोई वीडियो छूटने ना पाए, ठीक है। प्ले लिस्ट में सारा वीडियो उपलब्ध है, जो बच्चे पीछे का नहीं देखे वो जरूर देख लें, क्योंकि बच्चा अगर पीछे वाला पार्ट नहीं देखोगे तो ये समझ में नहीं आएगा। इसलिए आप रेगुलर और सिस्टम से देखो, पीछे के सारे पार्ट देखिए। जो बच्चे इंट्रोडक्शन वाला नहीं देखे उनको ये नहीं पता होगा ये अल्टरनेट इंटीरियर का होता है, एकांतर कोण क्या होता है, वो करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होता है, ये सब नहीं समझोगे ना तो कुछ समझ में नहीं आएगा। इसलिए आप सिस्टम से देखो, पूरा कंप्लीट देखो। चैनल की प्लेलिस्ट में सारा वीडियो बिल्कुल फ्री में उपलब्ध है, कोई बच्चा वीडियो डाउनलोड नहीं करेगा, सारा वीडियो ऑनलाइन देखना, सभी वीडियो यूट्यूब पे है, ठीक है, मिलेगा भी। चलो ये हो गया। अच्छा एक चीज़ मुझे ये बताओ, एक चीज़ ये बताओ, जब हमने त्रिभुज ए बी सी लिया था और डी ए सी लिया था, इसमें एक भुजा कॉमन है ना, कॉमन है ना बच्चा, ये बीच वाली भुजा देखो ए सी, बोलो ए सी भुजा दोनों में कॉमन है कि नहीं? दोनों में है ना। तो आप लिखो ए सी बराबर सी ए कॉमन है, क्या है? कॉमन है। देखो क्यों कॉमन है, फिर से समझो। अगर त्रिभुज ए बी सी लोगे तो इसको हम ए सी पढ़ेंगे, अगर हम त्रिभुज डी ए सी लेंगे तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, या फिर डी सी ए लेंगे तो हम इसको सी ए पढ़ेंगे। चाहे सी ए पढ़ो चाहे ए सी पढ़ो, मतलब एक ही हुआ, ठीक है, मतलब तो एक ही हुआ। तो आप क्या करोगे, ये कॉमन है। <clears throat> आप नीचे लिखो अतः, अतः त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम यानी कैंग्रुएंस सी डी ए, कोष्ठक में लिखो बाई ए ए एस से। अब कुछ लोग जो इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखे वो कहेंगे ये ये ए ए एस क्या है, हाँ ए ए एस तो उनको समझ ना आएगा क्या है। बच्चा ए ए एस का मतलब होता है एंगल एंगल साइड, यानी कोण कोण और भुजा से, कोण कोण और भुजा वाले नियम से ये दोनों त्रिभुज ए बी सी और सी डी ए सर्वांगसम सिद्ध हो गए। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जो बच्चे इसको ऐप में देख रहे हैं वो बच्चे <clears throat> वीडियो को रोक करके अच्छे से लिख लें। जैसे ऐप में बहुत से साथी देख रहे हैं, मुझे पता है, उन्होंने फ़ी भी डिपॉजिट किया है। बाकी जो बच्चे यूट्यूब पे डेमो देख पा रहे होंगे वो बिल्कुल फ्री में देख पा रहे होंगे, तो कोई बात नहीं है, आप कहीं से पढ़िए, कैसे भी पढ़िए, लेकिन क्लास को पूरा देखिए, ठीक है। चलो रामफूल जी नहीं, अभी साइंस नहीं, ओनली मैथ। ये क्वेश्चन हो गया आपका बच्चा, हो गया, ओके वेरी गुड। अब क्या करोगे, क्वेश्चन नंबर आपका आ, ये हो गया, फोर नंबर था। क्वेश्चन नंबर फाइव पे हम लोग आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर फाइव पे आगे चलें। यार आप लोग संख्या नहीं लेके आ रहे हो भाई, मतलब पच्चीस तीस लोग ही देखेंगे बस। क्वेश्चन फाइव जो है थोड़ा सा बड़ा है, आ, लेकिन मैं लगवाऊंगा अगर आप लोग रुकोगे तब, ठीक है। समझ में आ रहा ना भाई सबको? किरण मौर्य जी आया समझ में? मोनिका जैन, पंकज, सभी को आया ना समझ में? चलिए हाँ, एक बात और समझ लो, <clears throat> अगर ये शाम को लाइव नहीं आपको प्रीमियर वीडियो भी मिलता है तब भी आप उसे पूरा देखा करिए, क्योंकि सिखाया जाता है बहुत बेहतर तरीके से, ठीक है। बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड भाई नीरज कुमार, काफ़ी जानते हैं आप, आशीष कुमार पाल जी। चलिए हाँ, पांचवा क्वेश्चन का मैं फिगर बनाऊंगा, आप सभी बच्चे फिगर बनाओगे, फिर मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा, ठीक है। <clears throat> पहले हम फिगर बनाएंगे। ये फिगर फाइव क्वेश्चन नंबर का एक त्रिभुज दिया गया है जिसका नाम मैं अभी लिखूंगा। आ, नाम इसका लिख लो भाई ए, और इसके ज़्यादा नाम लिखे ही नहीं गए हैं, सिर्फ यहाँ पे ए लिखा गया बस। तो कुछ भी आप लिख लो चाहे या ना लिखो। एक त्रिभुज है जिसको चलो मैं मान लेता हूँ कि ए बी सी है, ठीक है। वैसे आपके बुक में ए बी सी नाम नहीं लिखा गया इसका, लेकिन फिर भी मैं लिख दे रहा हूँ, कोई मतलब नहीं, लिखो या मत लिखो। लेकिन इस त्रिभुज का जो कोण ए है उसको एक रेखा क्या कर रही है, बिसेक्ट करती है, प्रतिच्छेद समद्विभाजित करती है। इस रेखा का नाम यल है। ये मैं अभी क्वेश्चन उतार रहा हूँ, क्या है ये? ये मैं सवाल उतार रहा हूँ किताब से। ये एक क्या है, एक त्रिभुज है जिसका कोण ए और कोण ए को एक रेखा यल समद्विभाजित कर रही है, बिसेक्ट कर रही है। आगे देखो क्या कहता है, यहाँ पर एक बीच में बिंदु है जिसका नाम वी है, और वी ये रेखा जो है मतलब इसकी भुजा एसी पर लंब है जहाँ पर पी लिखा है, और ये ऊपर भी क्या है भाई साहब, यहाँ से ये यहाँ पर भी क्या है, देखो ये मैंने नाम इसीलिए लिख नहीं रहा था ना, ठीक है। यहाँ पे अब बी लिख दोगे तो कुल दो जगह बी बी हो गया, गड़बड़ हो जाएगा। यहाँ मान लो चलो डी, कुछ भी लिख लो। अब समझने की कोशिश करो, हाँ ध्यान दीजिए, इतना दिया है ना आपकी किताब में, यहाँ पर नाम नहीं लिखा होगा सी डी, ये सी डी मैंने लिख दिया, वैसे ही लिख लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, कुछ नाम रहेगा तो ठीक है, हाँ, या ना लिखो तभी कोई दिक्कत नहीं है, चलो उसका कोई मतलब नहीं लगेगा। अब हम क्वेश्चन पढ़ते हैं, ये कोण नब्बे अंश का है, इस पे से क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, ठीक है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए और सुनिए। जिन बच्चों के पास किताब नहीं है वो सभी एनसीईआरटी किताब जरूर रखें। हार गए क्या, जीत गए?
दे नहीं रहे।
चलिए ठीक है, अब ध्यान दो, जिन बच्चों के पास किताब नहीं हो बच्चे क्या करेंगे, किताब जरूर रखेंगे। चलो आगे हम लोग बात करते हैं क्या है, ध्यान दीजिए। कह रहा कि रेखा यल कोण ए को समद्विभाजित करती है। क्वेश्चन ध्यान से सुनिए, रेखा यल कोण ए को समद्विभाजित करती है, ए को समद्विभाजित करती है, और बी रेखा यल पर स्थित कोई बिंदु है, और बी ये बी रेखा यल पर स्थित कोई क्या है, पॉइंट है, कोई बिंदु है। आगे सुनो क्वेश्चन क्या कहता है, कह रहा कि बीपी और बीक्यू कोण ए की भुजाओं पर बी से डाले गए लंब हैं। बीपी और बी और ये क्यू, यहाँ पे क्या रहेगा क्यू, ये क्यू, समझो ध्यान से समझो, बीपी और बीक्यू ये कोण जो ए है उसकी भुजाओं पर डाले गए क्या हैं, लंब हैं। तो कह रहा है कि सिद्ध कीजिए, क्या क्या सिद्ध कीजिए, पहला कह रहा है कि ए पी बी और ए क्यू बी सर्वांगसम हैं, कैंग्रुएंस हैं। ए पी बी और ए क्यू बी ये कैंग्रुएंस हैं, सर्वांगसम हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही ना। ब्रिजकांत मिश्रा सुबह चलता बच्चा, सुबह चलता दस वालों का, चुपचाप पढ़ लो, पढ़ना नहीं भाग जाओ यहाँ से, ठीक है, डिस्टर्ब मत करो। कक्षा दस का सुबह चलता है, तुम लोग रोज पूछते हो, पढ़ते कभी नहीं हो, सबसे ज़्यादा नालायक कक्षा दस वाले बच्चे हैं। कक्षा दस वाले लाइव नहीं आते हैं, कक्षा नौ वाले पढ़ते हैं तो आके उसी में डिस्टर्ब करते हैं बस, ठीक है। तुम लोग की संख्या पच्चीस तीस भी नहीं जुड़ती है। अब चलो, सुबह आठ बजे चल रही है, PVR study Allahabad चैनल पे चली थी। इलाहाबाद चैनल सब्सक्राइब करो कि नहीं, दोनों चैनल आप लोग सब्सक्राइब करके रखो, PVR study Allahabad और PVR study three point zero. चलो फिर से सुनो, <coughs> क्वेश्चन कहता है कि रेखा यल, ये रेखा यल कोण ए को बिसेक्ट कर रही है, समद्विभाजित कर रही है। आगे कहता है रेखा बी यल पर स्थित कोई बिंदु है और बी जो है, बी जो है वो रेखा यल पर स्थित कोई बिंदु है। ये रेखा यल है सीधी वाली यहाँ तक, ये बी जो है उस पर स्थित कोई एक बिंदु है, ठीक है। आगे सुनो क्या कहता है, कह रहा कि बीपी और बीक्यू कोण ए की भुजाओं पर, कोण ए की भुजाओं पर बी से डाले गए लंब हैं। बीपी और बीक्यू कोण ए की भुजाओं पर बिंदु बी से डाले गए लंब हैं, ये परपेंडिकुलर है। आगे देखो क्या कहता है, फिर कह रहा कि सिद्ध करो ए पी बी सर्वांगसम है ए क्यू बी के, ए पी बी सर्वांगसम है ए क्यू बी के, दोनों सर्वांगसम सिद्ध करना है। बस सिंपल सा है, जैसे पीछे वाला करो वैसे इसको भी कर लोगे बच्चा। चलो फटाफट आप लोग लिखो जल्दी से, जो भी दोनों त्रिभुज दिए गए हैं लिखो। चल रहा है, देखो यार लाइट चली गई, अगर थोड़ा बफरिंग करेगा तो आप लोग जाना मत, ठीक है जी। किरण मौर्य बिल्कुल वेरी गुड, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए चाहे आप पी ए बी लिखिए किरण जी बिल्कुल, या फिर ए पी बी लिखिए, ठीक है, दोनों ठीक है। चलिए अब लिखो त्रिभुज ए पी बी और ए क्यू बी में, यहाँ पर हल लिखो, लाइट चली, ठीक है चलें आगे। बफरिंग कर रहा था ना अभी तक, बफरिंग कर रहा था ना यार, ठीक हो गया ना अब, चलो ठीक है, वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल किरण मौर्य ने इसको कैंग्रुएंस कर दिया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए अब क्या करोगे, अब देखो बच्चा इसमें ए क्यू बी और ए पी बी बराबर है, बराबर है ना, कौन कौन, ए क्यू बी और ए पी बी बराबर है, क्योंकि कोण क्यू और कोण पी दोनों नब्बे है, दोनों नब्बे है ना। तो आप लिखो angle A Q B, A Q B equal angle A P B, A P B ये नब बराबर क्यों है, लिखो दोनों नब्बे डिग्री हैं, मतलब दोनों क्या है सर्वांगसम, ओ सॉरी दोनों के कोण बराबर हैं, इसलिए ये दोनों क्या है बराबर है। मैंने बराबर कर दिया चूंकि दोनों नब्बे हैं, ये भी नब्बे बना रहा है यहाँ से और ये भी क्या बना रहा है नब्बे का कोण बना रहा है, ये हो गया। इसमें हम और एक चीज बराबर कर सकते हैं, वो क्या है, क्यू ए बी। ध्यान से देखो क्यू ए बी मतलब ये कोण ए जो है ये किसके बराबर है भैया, पी ए बी के बराबर है बाबू। ये किसके, पी ए बी। क्यों बराबर है, क्यों बराबर है, क्योंकि ये जो कोण ए था ये दो पार्ट में बट गया है, बीच से इसका बंटवारा हो गया है, तो भाई ये कोण और ये दोनों बराबर होगा ना, क्योंकि बीच से ये कट गया बट गया दो पार्ट में, बराबर है ना। तो लिखो Q A B equal angle P A B, ये बराबर क्यों है, लिखो एल बिसेक्ट L bisect angle A. Hindi में लिख लो क्योंकि रेखा ए, हिंदी में लिख लो क्योंकि रेखा ए कोण, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, क्योंकि रेखा यल, ए नहीं, रेखा का नाम तो यल है ना, लिखो क्योंकि रेखा यल कोण ए को समद्विभाजित कर रही है, क्योंकि रेखा यल कोण ए को समद्विभाजित करती है। देखिए इंग्लिश में कुछ और भी ट्रांसलेशन किया है किरण मौर्य ने, L is the bisector of angle A, बिल्कुल आप ऐसे भी लिख सकते हो L is the bisector of angle A, या फिर आप ऐसे लिख दो यल बिसेक्ट एंगल ए, इसलिए दोनों क्या हैं, बराबर हैं। इसमें हम एक और चीज़ कर सकते हैं बच्चा, वो क्या है, आपने ये देखा कि त्रिभुज ए बी क्यू या फिर ए क्यू बी और ए पी बी या फिर ऐसे बोलो पी ए बी, दोनों में एक रेखा कॉमन है, एक भुजा, एक भुजा कॉमन है, कौन सी? अरे भैया ये बीच वाली भुजा कॉमन है दोनों में, दोनों में कॉमन है ना, तो लिखो फिर ये बराबर तो हो जाएगी ना, लिखो A B equal A B, ऐसा काहे है, लिखो कॉमन है, क्या है, कॉमन है। और क्या चाहिए सर्वांगसम के लिए, हमें दो कोण इक्वल मिल गए, एक भुजा इक्वल मिल गई, अब क्या हुआ, हो गया ना काम यार, हो गया ना। लिखो, क्या लिखोगे, लिखो अतः, अतः सिद्ध हुआ, अतः सिद्ध हुआ, हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे ऐसे नहीं, आ, थोड़ा सा और अच्छे से लिख लो, ढंग से लिख लो, हो तो गया है फिलहाल, हम थोड़ा सजा देते हैं, नीचे लिखो, नीचे लिखो, <clears throat> ऐसे सीधा सीधा लिख लो। अतः क्या क्या सिद्ध करना था, A P B, A P B, A Q B दोनों सर्वांगसम है, यही करना था ना। लिखो अतः A P B congruence A Q B, bracket में लिख लो कौन से रूल से हुआ है, कौन से रूल से हुआ है, बोलो कौन सा रूल लगा है, ए एस ए, विजय ठाकुर ने बताया है, बिल्कुल बच्चा, लेकिन ए ए एस लगा है भाई, क्या लगा बाबू, ए ए एस, क्योंकि हमने पहले दो एंगल बराबर किया फिर एक भुजा बराबर किया, तो ए ए एस। आप इसे विस्तार से लिख लो, एंगल एंगल साइड से, किससे, एंगल एंगल साइड से, ओके। बिल्कुल किरण मौर्य ने राइट लिखा है इंग्लिश मीडियम में, ये सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट हैं। It is congruent by A A S, बिल्कुल very good, it is congruent by A A S, ठीक है, हो गया ना ये, इसको लिख लिया आपने। चलो इसको जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके पास 10 सेकेंड का टाइम है, ओनली 10 सेकेंड, जल्दी करिए, ले लिए स्क्रीनशॉट। चलो इसमें एक पार्ट और भी पूछ रहा था भाई साहब, वो दूसरा पार्ट मैं इधर नीचे सेटल कर देता हूँ। यहाँ देखो, इसमें एक चीज़ और पूछ रहा था, क्या कह रहा था? कह रहा था कि बीपी इक्वल बीक्यू है, बीपी को बीक्यू, बीक्यू के इक्वल कहने कर मतलब करने को बोल रहा है कि दिखाओ, सिद्ध करो कि भुजा जो बीपी है ये बीक्यू के बराबर है। इन दोनों को क्या कर रहा है, इक्वल करने को कह रहा है। ध्यान से फिर से समझो, कह रहा है ये भुजा बीक्यू ये इसके बराबर है, इसको सिद्ध करिए के बराबर है। क्या करिए, प्रूव करिए कि दोनों इक्वल है। कौन कौन, ये बीपी यानी बी और पी और बी और क्यू दोनों इक्वल है, इसको प्रूव करना है। आप लिखो, इसको कुछ नहीं करना है, सिद्ध है ये बीपी इक्वल बी क्यू क्यों है, लिखो ब्रैकेट में लिखो बाई सीपी सीपीसीटी। ये सीपीसीटी से क्या है, बराबर है। सीपीसीटी का मतलब जानते हो? जो बच्चे इंट्रोडक्शन वाला पार्ट नहीं देखे बच्चा वो जरूर देख लें। सीपीसीटी का मतलब जानते हो? उसमें आपको बहुत सारे रूल पढ़ाए गए हैं, जिसमें ये भी पढ़ाया गया है कि अगर कोई दो ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं, आपस में सर्वांगसम हैं, तो उनकी करस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होती है। यानी दो सर्वांगसम त्रिभुज की, दो सर्वांगसम त्रिभुज की जो संगत भुजाएं होती हैं वो आपस में बराबर होती हैं। समझ गए ना, समझ गए ना? यानी दो सर्वांगसम त्रिभुज हमने तो सिद्ध कर दिया, ये पहले मैंने सर्वांगसम सिद्ध कर दिया, अगर ये सर्वांगसम है तो इनकी करस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होंगी, यानी इनकी संगत भुजाएं बराबर होंगी। तो इसको तो सिद्ध करना ही नहीं है, है ना? कितना मजेदार आया समझ में ना, लिख लो जल्दी से। तो जो भी छात्र इसका इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखे हैं वो जरूर देख लें। ज़्यादा क्वेश्चन हम इसमें नहीं करवाते, हर दिन आपको आधे घंटे ही पढ़ाते हैं, लेकिन जितने क्वेश्चन करवाए जाएं इनको बार बार रिपीट मतलब रिपीट करो और अगेन एंड अगेन आप रिपीट करो, ठीक है। किरण मौर्य आप इस नंबर पे व्हाट्सअप करिएगा, और जो भी और भी स्टूडेंट हैं तो उनको कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन करवाए जाएंगे, क्योंकि जो स्टूडेंट थोड़ा मुझे लग रहा है इसमें जैसे कुछ स्टूडेंट हैं जो काफ़ी क्वेश्चन के करेक्ट आंसर देते हैं जल्दी से, उनके लिए कुछ अलग से स्पेशली किया जाएगा जिससे कि वो टॉप कर सकें कम से कम, है ना। तो बिल्कुल निसंकोच जो भी स्टूडेंट टॉप करेंगे या फिर जो भी स्टूडेंट फर्स्ट नंबर पे आएंगे उनको PVR STUDY की तरफ से सरप्राइज भी मिलेगा। ये बात आपके लिए अच्छी है कि आप अच्छे से मेहनत करिए और ख़ुद अपना नाम करिए और अपने घर वालों का भी नाम करिए, साथ साथ PVR STUDY का भी नाम होगा। आप लोग खूब मेहनत करिए। 9th और 10th दोनों में आपको टॉप करना है, आगे अब बहुत कुछ करना है, है ना। तो फिर आज की क्लास यहीं पे बंद करते हैं। आप सभी छात्र जो भी नए जुड़े हैं इस नंबर पे व्हाट्सअप करें, अपना नाम, क्लास का नाम और ज़िले का नाम, यानी name, district name and class name. Name, district और क्लास नेम, तीन चीज़ आपको लिख के भेजना है। आपको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। अगर आप गर्ल हैं तो गर्ल ग्रुप में, बॉय हैं तो बॉय ग्रुप में। फिर आपको सारी क्लास की लिंक भी वहाँ पे सेंड की जाएगी। बाकी आपके मन में कोई सवाल है तो आप उसको भी पूछ पाएंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही। पूरी क्लास देखने के लिए आपको प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी नए छात्र जुड़े हैं, नीचे लाल कलर की बटन लिखा है सब्सक्राइब, रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा है, उस पर टच करके चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में एक घंटी का निशान आएगा, उस पर ज़रूर दबाइए। ठीक है, ठीक है ना। जामिर अंसारी जी, ये एनसीईआरटी बुक है बाबू, ठीक है, ये एनसीईआरटी बुक है। बुक की कवर देख लो, एनसीईआरटी जो किताब स्कूलों में लगती है, एनसीईआरटी किताब है ये। दिनेश मिश्रा जी बिल्कुल एनसीईआरटी पैटर्न की किताब आप जानते हो कि नहीं? अरे यार सरकारी किताब है एनसीईआरटी, हर जगह मिलती है। ठीक है, ये सीबीएसई बोर्ड में भी क्वेश्चन सेम होते हैं, एनसीईआरटी में यही है। UPUBoard है या सीबीएसई बोर्ड है, क्वेश्चन एक ही होते हैं क्योंकि दोनों में एनसीईआरटी ही लगता है। ठीक है, तो एक बार फिर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी इस वीडियो को, इस सेशन को अपने साथियों में शेयर करिए, उनको बताइए कि रात सात बजे से आपके लिए हर दिन फ्री लाइव क्लास होती है, हर रोज़ होती, संडे को नहीं होती। याद रखना, संडे को छुट्टी होती है, रविवार को नहीं होती, संडे को, बाकी हर रोज़ होती है। ठीक है, सप्ताह में छः दिन। ठीक है जी, उन्नीसवीं सदी की है बिल्कुल। चलो ठीक है, नहीं अब ना दिखाएंगे कवर, आप वीडियो पीछे करके कवर देखो, फिर बार बार देखो, वीडियो बैक करो फिर देखो। जो छात्र नहीं समझ पाए वो वीडियो को पीछे करके फिर से देखें। अभी लास्ट में आएगा watch now, watch again, watch again click करके फिर से देखो।